Hello friends, Navgeet's beautiful world में आपका स्वागत है। और सबसे पहले तो मैं सारे फ्रेंड्स को हैप्पी दिवाली बोल रही हूँ। और लेट है हैप्पी दिवाली बोलना क्योंकि दिवाली तो बीत चुकी है जब ये वीडियो जा रहा है। बट सबको हैप्पी दिवाली मैं अभी बोल रही हूँ और सबने बहुत अच्छे से दिवाली मनाई होगी और बहुत सारी स्वीट्स बनाई होंगी और खाई होंगी। बट मेरी भी आज की रेसिपी एक स्वीट रेसिपी है, एक मिठाई की रेसिपी है। तो आज मैं अपनी एक मिठाई की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए मेरे साथ आज ये वाली रेसिपी आप भी देखिए, बनाइए और सबको खिलाइए। देखिए कैसे मैं बनाती हूँ ये स्वीट रेसिपी। तो चलिए आप किचन में चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, मिठाई बनाने के लिए पहले मैंने ले लिया है आ, करीब आधा लीटर दूध और उसको गैस पर चढ़ा दिया है पकाने के लिए। तो इस दूध को हम रिड्यूस करेंगे काफ़ी और पकाएँगे इसको करीब आधे घंटे तक। तो मैं इसे पका रही हूँ धीरे धीरे और दूध काफ़ी रिड्यूस हो गया है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कटोरी शुगर। तो कटोरी का हमने एक हिसाब से लिया है तो वन कटोरी हमने इसमें शुगर ऐड कर दी है और दूध को मैं रिड्यूस करती जा रही हूँ। इसके अलावा भी मैंने बहुत सारा सामान इकट्ठा किया हुआ है जो कि मिठाई बनाने में मुझे यूज़ करना है। ये है मगज़ या खरबूजे के बीज, काजू लिए हैं मैंने और इलायची पाउडर लिया है और लिया है एक का मिल्क पाउडर का पैकेट, एवरीडे मिल्क पाउडर मैं यूज़ करती हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैंने इकट्ठी कर ली हैं। अब इन सबको मैं ड्राई रोस्ट कर लूँगी। तो काजू मैंने निकाल लिए हैं और काजू को मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। इस समय आप चाहें तो थोड़ा सा देसी घी का यूज़ कर सकते हैं, पर मैं इनको ड्राई रोस्ट ही कर रही हूँ। तो ड्राई रोस्ट करने का ध्यान रखना है, बिल्कुल जलाएँ नहीं इनको, हल्की आंच पे ही भूनने हैं। और इसी तरह से मैं ये खरबूजे के बीज भी ड्राई रोस्ट कर लूँगी। तो इनको भी हल्की आंच पे मैंने धीरे धीरे भूनते हुए रोस्ट कर लिया है और इन सबको रोस्ट करके हम अलग रखते जाएंगे। तो मेरे खरबूजे के बीज भी ड्राई रोस्ट हो गए हैं और इनको भी मैं अलग कर रही हूँ। तो इस तरह से मैंने दोनों चीज़ें रोस्ट कर ली हैं और इनको अलग प्लेट में निकाल लिया है। अब इनको हम मिक्सर में पीस लेंगे, एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और इस पेस्ट को हम चाहें तो उसको छान भी सकते हैं, पर मैंने छाना नहीं है। अब हम जो दूध हमने काफ़ी रिड्यूस कर लिया है, इसमें हम इलायची पाउडर डाल रहे हैं और इलायची पाउडर डाल के हम इसको अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद इसमें और चीज़ें भी हमें ऐड करनी है और वापस हमें थोड़ा सा इनको पकाना होगा। तो अभी तो मैंने बस इसमें इलायची पाउडर ही ऐड किया है और अच्छे से मिला दिया है इलायची पाउडर को। अब इसके अलावा हमने एक कप मिल्क पाउडर लिया है और उसको भी इसमें ही रिड्यूस किए हुए मिल्क में मिला दिया है और इनको भी अच्छे से मिला देंगे जिससे कि लम्स ना पड़े तो अच्छे से हिलाते हुए उनको हम मिला देंगे। तो इस तरह से मैंने इसको पूरा इसमें मिला दिया है। अब इसके बाद अच्छे से हम गैस पे हल्की आंच पे इसको रखेंगे और बिल्कुल हल्की हल्की से हिलाते हुए इसको पकाते रहेंगे। अब इसके बाद हमने जो सारी चीज़ें पीस के रखी थी, ड्राई रोस्ट किए हुए मेवे, वो हम इसमें ही ऐड कर देंगे। तो धीरे धीरे से थोड़ा थोड़ा करके इसको ऐड करना है। तो ये सारी ही चीज़ें हम इस रिड्यूस किए हुए मिल्क में और मिल्क पाउडर जो कि हमने डाला है और शुगर हम पहले ही डाल चुके हैं और इनके साथ ही हम इसको मिला देंगे सारे पाउडर को और हम इसको अच्छे से हिलाते हुए और गैस को सिम पर ही रखते हुए लगातार हम इसको चलाते रहेंगे और थिक कर लेंगे। तो थिक करने का हम इसको इंतज़ार करेंगे जब तक कि थिक नहीं हो जाता, हम हल्की आंच पे इसको लगातार पकाते रहेंगे। तो थोड़ा सा तेज़ तेज़ चलाते हुए हमें इसको पकाते रहना है, क्योंकि जब ये थिक होने लगेगा तो थोड़ा सा कढ़ाई में जलने लग लगता है तो हमारी मिठाई ख़राब हो जाएगी। तो इसके लिए हमने इसे अच्छे से हिलाते हुए पूरा पका लिया और इस तरह से जब थिक हो गया तो मैंने ग्रीस करी हुई एक प्लेट में इसको निकाल लिया। अब देसी घी से हम इसे ग्रीस कर सकते हैं और इस तरह से हम इसे फैला लेंगे। थाली आप कैसे भी ले सकते हैं और मोटा या पतला कैसे भी आप फैला सकते हैं। थोड़ा सा मोटा ही फैलाना है कि हमें ऐसे बर्फ़ी बनानी है मुझे। अब मैंने इसके ऊपर थोड़ा बादाम या पिस्ता, आपके पास जो भी मेवा हो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं और इसके स्क्वायर पीसेस काटने के लिए आप चाकू से इसमें निशान लगा सकते हैं। तो इस तरह से मिठाई तैयार है और फ्रेंड्स किसी भी फेस्टिवल पर आप ये बना सकते हैं। तो आज बस इतना ही। Thank you friends.